इस वीडियो में बात करने वाले हैं memefi के बारे में। आप सभी को पता है कल के दिन memefi की लिस्टिंग थी, तो काफी भाइयों ने उसे सेल कर दिया, लेकिन प्रेजेंट टाइम काफी भाई ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी तक memefi के टोकन को सेल नहीं किया है, होल्ड किया है। तो इस वीडियो में बात करेंगे क्या memefi हमें होल्ड रखना चाहिए या फिर सेल कर देना चाहिए या फिर और बाई करना चाहिए, फ्यूचर में कितना प्राइस जा सकता है, और साथ ही साथ बात करेंगे और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, और टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं प्रेजेंट टाइम जो memefi की प्राइस चल रही है वो पॉइंट के पार्ट डबल जीरो सिक्स पर हमें देखने को मिल रही है। अगर इसके लिस्टिंग की प्राइस बात करें तो पॉइंट के बाद जीरो वन फाइव तक यहाँ पर हमें देखने को मिली थी जो लिस्टिंग है। अलग-अलग एक्सचेंजों में अलग-अलग प्राइस में पंप देखने को मिला था। अगर हम बात करें लिस्टिंग एक्सचेंजेस के बारे में जिस, आ, तो यहाँ पर बाईबिट पर लिस्ट हुआ है, ओके एक्सचेंज जो अपने किसी काम का नहीं है, बाईबिट पर हुआ है, यहाँ पर, अ, सेटुस करके है, यहाँ पर कू कॉइन हो गया, gate dot I O, Bing X, Bing X पे इसका प्राइस काफ़ी अप-, अच्छा जंप किया था दोस्तों। जिन लोगों ने बिंग एक्स पे सेल किया हो तो I think उन्हें बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला हो। बिटमार्ट की बात करें, एल बैंक की बात करें, ओके एक्सचेंज, अ, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर हमें बिट्रू देखने को मिल जाता है, कॉइन ई एक्स देखने को मिल जाता है, यहाँ पर टर्बोस करके है, और भी कई एक्सचेंजेस है। जा-, देखा जाए तो 20 एक्सचेंजेस के नाम यहाँ पर देखने को मिल रहा है जहाँ पर, अ, लिस्ट हुआ था। अगर यहाँ पर हम देखते हैं, नीचे आते हैं, प्रेजेंट टाइम इसकी जो टोटल मार्केट कैप है 67 मिलियन डॉलर की है, लेकिन अभी ये, अ, कॉइन मार्केट कैप की तरफ से वेरीफाइड नहीं है तो ये गलत भी हो सकती है। दूसरा यहाँ पर अगर आप देखो सर्कुलेटिंग सप्लाई भी 10 बिलियन है टोटल सप्लाई के बराबर, लेकिन ये भी वेरीफाइड नहीं है। अ, का, काफ़ी अच्छा यहाँ पर, अ, सेलिंग प्रेशर बना था कल, इसी वजह से प्राइस, अ, कम से कम थ्री एक्स नीचे आ चुका है। अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो लोवेस्ट अभी लगाया है ज़ीरो पॉइंट डबल जीरो और यहाँ पर हाईएस्ट यहाँ पर थोड़ा सा गलत भी दिख रहा है। हमने तो इससे ऊपर, अ, सेल किया था, अगर आपने कल का लाइव ज्वाइन किया हुआ हो तो। दोस्तों आप सभी को बता दूं memefi की लिस्टिंग कल के दिन हुई थी, तो कल उस समय हम लाइव भी थे और लाइव में अगर आप यहां पर देखोगे तो हम यहां पर आप सभी को सुई टोकन जो गैस फीस यूज होने वाली थी वो आप सभी को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे। लेकिन यहां पर, ए, टाइम का ध्यान दीजिएगा, एक घंटा चालीस बयालीस मिनट से आप देख सकते हैं जाकर लाइव में हमारे पास करीबन 5 पॉइंट समथिंग यहाँ पर 8 समथिंग यहाँ पर सुई टोकन थे, लेकिन अचानक से हमारे 5 टोकन पूरे के पूरे गायब हो गए। यानी यहां पर अगर देखा जाए 18 डॉलर से ज्यादा के टोकन, अ, यहां पर सुई के गायब हो गए। मैंने किसी को ट्रांसफर भी नहीं किए, ब्लॉकचेन पर भी कुछ शो नहीं हो रहा है। यानी ये 5 टोकन हमारे सुई के कहाँ गए, जिसकी वर्थ अगर देखा जाए तो 1500 से 2000 रुपए की, अ, नहीं यार, हाँ 15 से 2000 रुपए की थी। अब, अ, देखो इसे हम ये कह सकते हैं कि सुई का जो मेन नेट है उसका एक एरर है। आप हमेशा देखते हो ना कि टेस्टनेट इसीलिए लाया जाता है जहां पर पूरी तरह से ब्लॉकचेन में ट्रांजैक्शन करके उसे वेरीफाई किया जाता है। उसी की गड़बड़ी की वजह से यहाँ पर ये देखने को मिला है। तो ऐसा सीन मेरे साथ हुआ है, सुई में पाँच डॉलर, पाँच तो सुई हमारे कहाँ चले गए हमको नहीं पता। तो ये बहुत यूनिक लगा कि देखो अगर अभी आप जाके देखोगे ना यहाँ पर, मेरा ऐसा नहीं कि वॉलेट हैक हो चुका है, वॉलेट में और भी कॉइन है, ऐसा नहीं है कि हैक हुआ है, कुछ नहीं हुआ है, किसी के पास मेरे की फ्रेजेस नहीं है, बट सुई टोकन कहाँ गए इसके बारे में किसी को नहीं पता, कोई भी ट्रांजैक्शन डेटा वगैरह नहीं दिख रहा था। और दोस्तों आप सभी को बता दूं, कल के दिन जब memefi लिस्ट हुआ था ना, तो ये ओके एक्सचेंज पर विड्रॉवल आप सभी को मिला होगा, लेकिन उस समय ओके एक्सचेंजर एक्सचेंज का जो सर्वर था ना वो पूरी तरह से डेड हो गया था, कमबख्त ये ओपन ही नहीं हो रहा था। जो memefi हम लोगों को यहाँ पर भेजे गए थे वो भी दिख नहीं रहा था, कुछ डेटा नहीं दिख रहा था। तो ऐसे में हम लोगों ने लाइव में थे तो वहाँ पर हम लोगों ने सुई वॉलेट को डाउनलोड किया था, सुई वॉलेट को डाउनलोड करके फटाक से उसमें दिखा था, तो उसके बाद हमने गेट डॉट आई ओ में इसको ट्रांसफर किया था। और यहाँ पर देख सकते हैं गेट डॉट आई ओ पे हमने जो इसको सेल किया था, हम, हमें जो यहाँ पर प्राइस मिला था ये देख सकते हैं, टोटल हमने 210 यूएसडीटी का जो हमें प्रॉफिट हुआ था वो हुआ था। उसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो हमें प्राइस निकल के आया था, हमने यहाँ पर 0.0105 पर यहाँ पर सेल कर दिया था। अच्छे प्राइस में एग्जिट हो गए थे, लेकिन हम इससे और अच्छे प्राइस में एग्जिट हो सकते थे वो, लेकिन आ, यहाँ पर अगर बात करें ओके एक्सचेंज धोखा ना देता तो हम लोगों को ये नहीं पता था कि इस प्रकार इसका सर्वर डाउन हो जाएगा कि कमबख्त पूरा नेटवर्क ही एरर हो जाएगा ना। यहाँ पर कुछ ज़्यादा कोई ट्रैफिक वगैरह था, बट था ट्रैफिक तो था, लेकिन इसने पूरा का पूरा एक प्रकार से समझो कि <laughs> पूरा बराबर कर दिया। यानी लोगों को जो प्रॉफिट होना था ना, कि लोग सोच रहे थे कि ठीक से हम तुरंत विड्रॉ कर लेंगे, लेकिन वो नहीं देखने को मिला। अब सुई पे अगर हमने ट्रांसफर ना किया होता सुई वॉलेट पे, तो हमें भी और लॉस होता, क्योंकि अगर देखा जाए तो हमें जब टोकन मिल गया था तो उसकी कीमत जो हमारे पास कॉइन थे उसकी साढ़े साढ़े अगर देखा जाए तीन सौ पचास डॉलर समथिंग थे, लेकिन मैंने उसको सेल कितने में किया, 200 डॉलर में, <laughs> यानी 150 डॉलर घट चुके थे <laughs> विड्रॉ करते करते। तो ये सीन था कल का। अब बात करते हैं दोस्तों memefi के प्राइस के बारे में कि आने वाले समय में अगर हम इसे होल्ड रखते हैं या फिर और बाई कर लेते हैं तो कितना प्राइस जा सकता है। अब देखो दोस्तों, इस तरह के जो क्रिप्टो कॉइन होते हैं इनकी कोई यूटिलिटी नहीं होती है, ये चीज आपको पहली बात ध्यान रखना होगा। और मार्केट में इस तरह क्रिप्टो प्रोजेक्ट की कमी भी नहीं है, तो ऐसे में क्या ये हमें 20x, 50x का रिटर्न दे सकता है? तो देखो इस पर प्राइस प्रिडिक्शन करना बड़ा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि जब तक कोई यूटिलिटी तैयार नहीं की जाती है या फिर कुछ और देखने को नहीं मिलता है, तब तक हम इसको ये नहीं सोच सकते कि ये 20x का रिटर्न दे सकता है। अभी अगर देखा जाए क्रिप्टो मार्केट में जिस प्रकार से कंपटीशन है क्रिप्टो प्रोजेक्ट के अंदर, तो हम इसे 5 टू 10x का रिटर्न इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
अगर हम एवरेज निकालें जो अभी हाल ही में आए हुए मीम कॉइन थे या फिर इसी तरह के सिमिलर प्रोजेक्ट थे, तो उससे भी यही एवरेज निकलेगा फाइव टू टेन एक्स का रिटर्न यहाँ पर इन फ्यूचर हम इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसमें श्योरिटी नहीं है। अब देखो, अगर आप इसको बाई करना चाहते हैं तो क्या ये एरिया आपके लिए परफेक्ट रहेगा? देखो, अगर आप चाह रहे हैं तो बाई कर सकते हो, लेकिन मैं आपको इस एरिया में तो रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आपको बाई करना है एक investment के तौर पे तो आप इस एरिया का वेट कीजिए। मुझे जहां तक लगता है ये एरिया में बहुत आसानी से आप सभी को बाई करने का मिल जाएगा और आप यहां से बाई कर सकते हैं। और ये आपकी फर्स्ट बाइंग होगी, ऐसा नहीं कि आप यहां पर अपना पूरा पैसा लगा दोगे, आपकी फर्स्ट बाइंग होगी अगर आप यहां से करते हो तो। और आपकी जो सेकेंड बाइंग है आप यहां पे करोगे, ठीक है। इसके लिए, इस रेंज के लिए भी आपको तैयार रहना चाहिए, क्योंकि मैंने कई क्रिप्टो प्रोजेक्ट में ऐसा देखा है कि बॉटम भी, जहां से उसका स्टार्टिंग प्राइस रहता है, बॉटम भी आसानी से छू कर आते हैं। तो इसके लिए भी आपको तैयार रहना है इन फ्यूचर। और ध्यान दीजिएगा, अगर आप यहां पर बाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, अगर शॉर्ट टर्म के लिए आप ट्रेड करना चाहते हो तो, लेकिन मैं यहां पर आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। और रही बात जिन लोगों के पास अभी टोकन है वो क्या करें, क्या उन्हें होल्ड रखना चाहिए या सेल कर देना चाहिए? तो मैं उनसे यही कहना चाहूंगा कि आपको सेल लिस्ट होते ही समय कर देना चाहिए, आपको होल्ड नहीं करना चाहिए। अगर आप सोचो यहां पर सेल कर दिए होते तो आज आपको नीचे बाई करने का मौका ना मिलता, मिलता। अगर आप यहां पर भी हो तो अगर आप चाहते हो कि आपको प्राइस में एक अच्छा, अ, पंप देखने को मिल सकता है, तो यहां पर भी आप 50% अपना सेल कर दो, 50% अपना होल्ड रख लो नीचे के, अ, मतलब ऊपर के लिए जब प्राइस जाएगा तब आप बाई कर लेना। अगर इन फ्यूचर नीचे जाता है तो यहां पर आप क्या करोगे, और बाइंग जो 50% सेल कर दिया है कर सकते हो दोस्तों। अब यहां पर अगर प्राइस की बात करें तो देखो, मैंने यहां पर आपको कुछ दिखाना, ये वाला जो प्राइस रेंज है इस पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं मई के आसपास 2025 में, उसके आसपास हम लोगों को एग्जिट हो जाना है, चाहे जो प्राइस निकले। मिनिमम प्राइस ये तो जरूर अचीव करेगा memefi, लेकिन अभी ये बॉटम में और भी नीचे जा सकता है क्योंकि अभी बहुत सारे लोगों ने सेल नहीं किया है। कल की बात हम ब-, जैसे बता रहे हैं कि ओके एक्सचेंज डेड हो गया था तो काफी लोगों ने टोकन नहीं सेल किया था, तो प्राइस हमें जहां तक लगता है नीचे जाएगा जाएगा। अपनी जो बाइंग है एवरेज बाइंग कीजिएगा और थर्ड बाइंग के लिए भी तैयार रहिएगा। अगर 2025 मई तक के लिए आप बाई कर रहे हैं या फिर, आ, आ, मई अगस्त वगैरह के लिए बाई कर रहे हैं तो आप थर्ड बाई, फर्स्ट बाइंग यहाँ पे कीजिएगा, सेकंड यहाँ पे, और थर्ड के लिए भी जगह छोड़िएगा। अगर मिलता है तो कर लेंगे, नहीं तो कोई, कोई बात नहीं। और, अ, यहाँ पर भी अगर आप चाहें तो 10-15% की एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि, अ, अभी थोड़ा बहुत करेक्शन कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, ऐसे कुछ सीन देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी सेलिंग प्रेशर तो आएगा, लोग अभी सेल नहीं किए हैं प्रॉपर। तो I hope दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी query question confusion definitely comment box. मिलता हूं एक नए वीडियो में। Thank you so much.